नमस्ते, आदरेंड या प्रधानाचार्य मानन या शिक्षगण एवं मेरे प्यारे साथ के हैं मैं भूनिका गेलोटकक्षा 18 से आज 2 अक्टूबर हैं और आज ही के दिन भारत की महान धर्दी पर एक महान व्यक्ति का जन्द हुआ था जिसका नाम ना तो हम कभी भून सकते हैं और ना ही हम कभी भूनने देखें महंदास करमचंगाम एक ऐसा नाम जो हमेशा से हमें प्रेरिख करते आया है एक ऐसा इंसान जिन्होंने हमेशा से हमें जीवन को जीने की सीख दी है क्योंकि बापु तो यही कहते है कि व्यक्ति तो विचारों से लिर्मित एक प्राणी है वह जो सोचता है वही बन जाता है बापु बापु ने तो हमें कितनी सारी अच्छी अच्छी बाते सिखाई है बापु ने हमें यह सिखाया है कि चाहे परिस्ति कितनी भी बूरी क्यों ना हो हमें हमेशा से सत्य का मार्ग भी अपनाना चाहिए उन्होंने देश को यह सिखाया कि चाहे कितनी बड़ी बड़ी लड़ाई या क्यों ना लड़ी है हमें हमेशा से अहिंसा का मार्ग भी अपनाना चाहो बापू तो मेरे हमेशा से हीरोई रहे क्योंकि उनकी बाते मुझे हमेशा से प्रेरित करती आई है उनकी विचार, उनका परिश्रम, उनकी बाते मानों कोई भगवान से कम नहीं उनकी सीख हमेशा से मुझे अच्छी बनाती आएगा मैं तो बस इतना ही कहना चाहूँ कि गलत है वो लोग जो कहते हैं कि मजबूरी का नाम है गांधी क्योंकि मजबूरी नहीं मस्बूती का नाम है गांधी धन्यवाद क्वार्थ